तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंग्लिश का इडियम एंड फ्रेसेस का देखते हैं कुछ क्वेश्चन, जो कि क्या दिया आपका, the practice of walking, the practice of walking in sleep, यानी कि जो सोया हुआ रहता है और क्या करता है, चलने की कोशिश करता है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे सोमनैम्बुलिज्म, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number two. Question number two देख सकते हैं, a handwriting, a handwriting which can not be easily read, यानी कि एक ऐसा हैंड राइटिंग जिसको हम लोग आसानी से नहीं पढ़ सकते, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे सेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, a thing which is not fresh, a thing which is not fresh, यानी कि एक ऐसा थिंग जो क्या फ्रेश ना हो, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे स्टेल, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number four, the murder of a king, यानी कि राजा का मर्डर करने वाला, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे रेजिसाइड, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्या आपका, women whose husband is dead, यानी कि एक ऐसा औरत जिसका हस्बैंड डेड, यानी कि उसको हम लोग, तो, ये तो आप लोग जानते होंगे जिसको विधवा कहा जाता है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, विडो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका, ये आपका पांच इंग्लिश हो गया खत्म। अब आ गए हम लोग फिजिक्स में, ठीक है, ये फिजिक्स का आपका न्यूमेरिकल्स है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं क्या दिया आपका, ये फोर्स, फोर्स फाइव न्यूटन दिया है, ठीक है, यानी कि F equal to five newton और डिस्टेंस ऑफ ट्वेंटी मीटर, यानी कि S equal to twenty metre, ठीक है। Then direction of motion the work done is, यानी कि वर्क डन आपको निकालना है, यानी कि डब्ल्यू बराबर एक फॉर्मूला आप लोग याद कर लीजिए, एफ डॉट एस, यानी कि एफ इंटू एस। एफ आपका कितना था फाइव और एस आपका कितना है ट्वेंटी, तो इसको दोनों को मल्टीप्लाई करेगा तो आपको कितना आ जाएगा हंड्रेड। और वर्क का न्यूटन, वर्क का ऐसा यूनिट क्या होता है जूल, यानी कि हंड्रेड जूल आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आप लोग फॉर्मूला याद कर लीजिए, वर्क बराबर एफ इंटू एस, यानी कि फोर्स इंटू डिस्टेंस, यानी कि आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपका क्या है क्वेश्चन नंबर सेवन, यानी कि radius of gyration of a body depends on, यानी कि radius of gyration of a body, किसी बॉडी का डिपेंड्स ऑन, किस पर डिपेंड करता है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि mass distribution and axis of rotation, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, the earth, the earth rotates around an axis pointing towards, जो अर्थ घूमता है उस, उसका एक्सिस को क्या बोलते हैं, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, द पोल स्टार, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए।
चलिए next question number nine, when an object is thrown up the force of gravity, यानी कि जब एक ऑब्जेक्ट को हम लोग फेंकते हैं ऊपर तो उसका ग्रेविटी कहाँ रहता है, यानी कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी, यानी कि इसको जी बोल सकते हैं, जी हमेशा नीचे की तरफ लगता है, तो इसका, इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि right answer. Is opposite to the direction of motion, इसको ऊपर फेंके तो इसका डायरेक्शन ऊपर है और जी हमेशा नीचे लगता है, यानी कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी, तो इसका डायरेक्शन क्या हो जाएगा अपोजिट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं अब। Which one among the following is not a chemical change, यानी कि कोई जो केमिकल चेंज नहीं है, यानी कि फिजिकल चेंज है, तो ऑप्शन नंबर सी इवापोरेशन, ये आपका केमिकल चेंज नहीं है। चलिए नेक्स्ट आपका क्या है, which one, which one among the following is an element, यानी कि इसमें से कौन सा आपका एलिमेंट है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ग्रेफाइट, यानी ग्रेफाइट आपका क्या एलिमेंट है। नेक्स्ट देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यानी कि मैग्नीशियम इज प्रेजेंट इन, यानी कि मैग्नीशियम प्रेजेंट रहता है किसमें, क्लोरोफिल में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, which among the, which one among, which one among the following animals is a mammal, यानी कि इनमें से कौन सा आपका मैमल है, ठीक है, इसमें से आपका कौन सा मैमल है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्लेटिपस, ठीक है। इसका इमेज आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर, इसको हम लोग क्या बोलते हैं मैमल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देख सकते हैं यहाँ पर question number fourteen, which of the following plant leaves are not used for the rearing of silkworm, यानी कि सिल्क वर्म का पालन, रियरिंग मीन्स क्या होता है पालन पोषण करने, सिल्क वर्म का पालन पोषण के लिए कौन, किसका पत्ता, which plant leaves are not used, use नहीं किया जाता है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं अब, आज का लास्ट क्वेश्चन, और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में क्या दिया आपका, which one of the following animals is cold blooded, ठीक है, कौन सा ऐसा एनिमल जिसका कोल्ड ब्लडेड होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या आपका ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर, ठीक है, यानी कि शार्क, ठीक है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।